नमस्कार मित्रों, माता रानी की जय हो। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। मित्रों, आज हम आपको बताएंगे कि लौंग से एक लौंग से कैसे होता है वशीकरण। तो चलिए शुरू करते हैं। पर मित्रों ध्यान रहे कि मांस मदिरा का सेवन करके आपको ये विधि नहीं करनी है, और अगर आप विधि करने में असमर्थ हैं और वशीकरण हमारे आश्रम से करवाना चाहते हैं तो आप हमें बेझिझक संपर्क करें, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। तो चलिए मित्रों बात करते हैं विधि की। मित्रों ये जो विधि है कई वर्षों से इस विधि को किया जा रहा है। कई बार हमने इसके दूसरे भी आपको उपाय बताए हैं और आज ये उसी में ही एक उस सीरीज का एक हिस्सा है, उस श्रृंखला का एक हिस्सा है जो हम आज आपको बता रहे हैं। लौंग से वशीकरण। लौंग बहुत ही ताकतवर सामग्री होती है किसी भी तांत्रिक विद्याओं के लिए। लौंग, काली मिर्ची जो सामग्री होती है बहुत ही शक्तिशाली होती है और इनसे बहुत ही ताकतवर वशीकरण उत्पन्न होता है। तो आज हम आपको लौंग से वशीकरण का एक और वीडियो बता रहे हैं, एक और विधि बता रहे हैं, जिसे आप करके अपने प्रेमी को, अपने प्यार को पूरी तरीके से वापस हासिल कर सकते हैं और उसे अपने जीवन में फिर से लेके आ सकते हैं। तो अब बात करते हैं मित्रों विधि की सामग्री की। तो सामग्री के रूप में आपको लेनी है लौंग, एक साबुत लौंग, खंडित लौंग नहीं होनी चाहिए, फूल वाली लौंग, ऐसी लौंग को बोलते हैं साबुत लौंग, वो आपको लेनी होगी। ऐसी आपको दो लौंग ले लेनी है। लौंग का यानी कि एक जोड़ा, यानी एक जोड़ा लौंग आपको इस विधि में इस्तेमाल करना होगा। तो एक दो लौंग लेनी है, एक जोड़ा लौंग लेकर आपको इस विधि में बैठना है। और विधि का जो समय है वो समय होगा किसी भी वार की रात्रि 12 से 3 बजे के बीच में। जी हाँ मित्रों, किसी भी वार की रात्रि 12 से 3 बजे के बीच में आपको ये विधि करनी होगी। कोई भी वार हो, चाहे चाहे वो सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, कोई भी वार हो, पर रात्रि 12 से 3 बजे के बीच में एकांत में बैठकर पूर्ण विश्वास के साथ और शुद्ध तन और मन के साथ आपको ये विधि शुरू करनी होगी। यह है विधि का समय मित्रों, इसी समय पे आपको विधि शुरू करनी होगी। अब जानते मित्रों विधि करनी कैसे होगी। तो आपको रात्रि 12 से 3 बजे के बीच में बैठना है, एकांत में बैठना है, आसन बिछाकर बैठ जाइएगा और तांत्रिक सामग्री को भी कपड़े में बिछाकर बैठ जाइएगा, क्योंकि तांत्रिक सामग्री कभी भी जमीन पर रखी नहीं जाती, उसे कपड़े में बिछाकर आप रखेंगे तो उस विधि को अच्छी तरीके से लाभ मिलेगा, नहीं तो वो तांत्रिक विद्या का अपमान होता है। तो कपड़ा बिछाकर बैठिएगा। आपको करना क्या होगा, एक जोड़ा लौंग का लेना है, यानी दो लौंग आपको लेनी है, एक खुद के लिए और एक सामने वाले के लिए। इस प्रकार से आप समझ लीजिए, ये दो जो, दो जोड़ी लौंग है, एक आप है और एक आपका प्रेमी, जिसका भी आप वशीकरण करने जा रहे हैं वो व्यक्ति। उसको सीधे हाथ में लेना है, सीधे हाथ में लेकर मुट्ठी बंद कर लेनी है, अच्छी तरीके से मुट्ठी बंद करके सामने वाले व्यक्ति का अंतर ध्यान करना है। जिसका भी आप वशीकरण कर रहे हैं, जिसको भी आप अपना बनाना चाहते हैं, उसका अच्छी तरीके से अंतर ध्यान कीजिए। जी हाँ मित्रों, जितना बेहतर अंतर ध्यान करेंगे, जितना अच्छी तरीके से अंतर ध्यान करेंगे, उतना ही अच्छा आपका वशीकरण होगा। तो बहुत अच्छी तरीके से आपको अंतर ध्यान करना है और अंतर ध्यान करते हुए आपको एक मंत्र बोलना है।
मित्रों, जब उसका चेहरा स्पष्ट आपको अंतर्ध्यान होने लग जाए और इतना अच्छा अंतर्ध्यान कि आपको ये लगे कि वो आपके पास बैठकर आपकी इस विधि में सहायता कर रहा है, तो अब आपको एक मंत्र का जाप करना है। मैं मंत्र बोल देता हूँ, ध्यान से आप मंत्र को सुनेगा, क्योंकि जितना अच्छा आप मंत्र बोलेंगे, जितना बेहतर आप मंत्र बोलेंगे, उतना ही अच्छा आपका वशीकरण होगा। तो मैं जो मंत्र बोल रहा हूँ ध्यान से सुनेगा। मंत्र है ओम काम मालिनी सह सह वशम कुरु स्वाहा। ओम काम मालिनी सह सह वशम कुरु स्वाहा। यह मंत्र आपको बोलना होगा। अच्छी तरीके से इसका रट लीजिएगा। पहले विधि करने से पहले इस मंत्र को लिखकर हम पिक्चर चला देंगे आपके लिए। वो लिख कर आपको अच्छी तरीके से उसे रट लेना है और फिर विधि करते समय बिल्कुल भी आपको गलती नहीं करनी है। एकदम अच्छी तरीके से आपको मंत्र बोलना होगा। ओम काम मालिनी सह सह वशम कुरु स्वाहा। 108 बार आपको इस मंत्र का जाप करना होगा। 108 बार आपको मंत्र बोलना है। फिर आपको ये जो दोनों लौंग है इसे अपने सिरहाने के नीचे रखकर, अपने तकिए के नीचे रखकर सो जाना है। आपको इधर उधर कहीं और नहीं रखना है, अपने सिरहाने के नीचे रखकर आपको सोना है। बाकी की रात ये आपके सिरहाने के नीचे ही रहेगा। फिर सुबह उठकर, अगले दिन आप उठकर इसे निकालेंगे और इसे निकाल कर किसी ऐसी जगह पे रख देंगे जहाँ पे कोई इन्हें छेड़ ना सके, कोई देख ना सके, और साफ सुथरी जगह पे रखना होगा आपको। आप अपने घर के मंदिर में भी रख सकते हैं, पर आपको छुपा के रखना होगा। और आप अच्छी तरीके से स्नान आदि से निवृत्त हो जाइएगा, अपने नियमित कार्य कर लीजिएगा। और फिर आपको जाना है आग के पौधे के पास। आग का जो पौधा होता है भारत में हर जगह मिल जाएगा आपको आग का पौधा। उस आग के पौधे के पास जाकर आपको इन दोनों लौंग को अपने मुंह में रखना है। अपने जीभ के नीचे रख लो, चाहे मुंह के किसी भी कोने में रख लीजिए। खाना नहीं है इनको, बस अपने मुंह में रखना है। और मुंह में रखते हुए सामने वाले का नाम 11 बार बोलना है। सामने वाले का नाम 11 बार बोलेंगे और साथ में हर बार नाम के साथ आपको ये बोलना है वशम। नाम के साथ आपको वशम बोलना है। जैसे मान लीजिए कोई लड़की राहुल नाम के लड़के का वशीकरण कर रही है तो अपने मुंह में रखेगी और बोलेगी राहुल वशम, राहुल वशम, राहुल वशम, ऐसे करके वो 11 बार ये बोलेगी। आग का पौधा मित्रों भारतवर्ष में हर जगह मिल जाएगा, कई जगह इसे आंकड़े का पौधा भी बोला जाता है। उसके नीचे आपको इसे फिर दफना देना है। 11 बार बोलकर 11 बार आपको सामने वाले का नाम बोलना है और 11 बार बोलना है वशम, साथ में हर बार साथ में वशम बोलना नाम के साथ। और फिर इसे उस पौधे के नीचे उसकी जड़ों में दबा देना है इस दोनों लौंग को, और कुछ नहीं करना आपको। ये दोनों लौंग आप दबा देंगे। ये काम आपको दूसरे दिन करना होगा, सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर। आप ये काम अगर 12 बजे से पहले पहले कर लेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। पौधा आपको कहीं एकांत में आराम से मिल जाएगा, कहीं गार्डन में, कहीं पार्क में या आसपास कहीं पे भी वो आसानी से आपको उपलब्ध हो जाएगा।
तो वहाँ पे आपको दबा देना है और दबाकर सीधे अपने घर आना है। घर आके हाथ मुंह धोकर अपने काम में लग जाइएगा, आपकी विधि वहीं पे ही समाप्त हो जाएगी। जिसका भी आप वशीकरण कर रहे हैं, जिस भी व्यक्ति का आप वशीकरण कर रहे हैं, वो पूरी तरीके से आपके वश में हो चुका होगा। वो आपकी हर बात सुनने को तैयार हो जाएगा, वो आपकी हर बात मानने को तैयार हो जाएगा। उसके मन में आपके लिए इतना ज़्यादा प्रेम हो जाएगा कि उसको आपकी हर बात सही लगने लगेगी, उसको कुछ गलत नहीं लगेगा और वो पूरी तरीके से आपके साथ हो जाएगा। कितना भी खराब हो चुका रिश्ता हो, कितना भी बिगड़ चुका रिश्ता हो, इस विधि से सुधर जाएगा। माता रानी आपको जरूर सफल करेगी। मित्रों, एक बात और बताते चलें कि जब भी हम कोई विधि बताते हैं, कोई भी तांत्रिक क्रिया बताते हैं, तो उस क्रिया के कुछ नियम कायदे होते हैं। जैसे कि अगर किसी के ऊपर पहले से ही किया कराया होता है तो वो व्यक्ति के ऊपर ये उपाय नहीं लगेंगे, क्योंकि उसके ऊपर पहले से तंत्र मंत्र का काम हो रखा है। तो अगर आपको ऐसा लगता है तो आप पहले उसकी जांच करवाएं, हम आपको देख के बताएंगे। हमारे सब आश्रम में संपर्क कीजिएगा कि उसके ऊपर किया कराया है या नहीं है, और अगर किया कराया हुआ तो उसका उचित समाधान किया जाएगा। तो मित्रों, आपको अगर लगता है आपके पार्टनर के ऊपर कुछ है तो आप पहले हमें संपर्क करें, आपको देख के बताया जाएगा। साथ ही मित्रों, आपको अच्छी तरीके से विधि करनी है, विधि में कोई गलती नहीं होनी चाहिए। जितना अच्छी तरीके से आप ये विधि करेंगे उतना ही बेहतर रहेगा, क्योंकि विधि में गलती आपको आपके पार्टनर से दूर कर सकती है। तो आप अच्छी तरीके से विधि को कीजिएगा। इसी के साथ मित्रों, अगर आप भी माता रानी को मानते हो तो कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिए। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। स्क्रीन पर चल रही ज्योतिष से बदले जीवन की पिक्चर को प्रेस करें, आप हमेशा के लिए हमारे साथ जुड़ जाएंगे। जय माता रानी की।